दोस्तों, Study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूं मध्यकालीन भारत के इतिहास में एक आखिरी क्लास को लेकर के, जिसमें आज हम चर्चा करेंगे उत्तरवर्ती मुगल शासकों के बारे में। इसके पहले भी दोस्तों दो पार्ट में आपको उत्तरवर्ती मुगल शासक के बारे में मैंने चीज़ें दिया है, पढ़ाया है, और आज की टॉपिक में दोस्तों ये टॉपिक आपका पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, आज हमारा चौरासीवां लेक्चर है। जी हाँ दोस्तों, इसके पहले तिरासी लेक्चर कंप्लीट हो चुके हैं और अगर आप आज की क्लास कंप्लीट कर लेते हैं तो दोस्तों आज हम लोग चौबीस सौ इक्यानवे से लेकर के पच्चीस सौ बीस तक के सवालों को हल करने वाले हैं। आप सोच सकते हैं कि धीरे-धीरे दोस्तों हम लोगों के पास कलेक्शन हो गया ढाई हजार बेहतरीन सवालों का। जी हाँ दोस्तों, अभी तो हम केवल और केवल मिडावल हिस्ट्री पर है, ठीक है। मैंने आपसे कहा भी था कि शुरुआत के जो पैंतालीस लेक्चर थे वो प्राचीन इतिहास से संबंधित रहे और बाकी के आगे के जो लेक्चर हैं छियालीस नंबर से वो आपके मध्यकालीन से संबंधित है। उम्मीद है कि नब्बे तक जाते आते दोस्तों मध्यकालीन भारत का इतिहास पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा, ठीक है। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं दोस्तों शाह आलम द्वितीय के बारे में, अकबर II के बारे में, बहादुर शाह II के बारे में, जिसे बहादुर शाह Zafar के नाम से भी जाना जाता था। इन चीजों के अलावा दोस्तों आज कुछ क्वेश्चन मैंने और भी आपको दिए हैं जिसमें मुगल कालीन शासन व्यवस्था से संबंधित तथ्यों पर एक बार नजर डालेंगे और उससे संबंधित चीजें भी हम लोग देखा जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सवालों को। अच्छा, मैं बताना चाहूंगा आज की क्लास में किस तरह के सवाल हैं। जैसे मान लीजिए परीक्षा में आ गया कि धार्मिक कार्यों के लिए राजस्व मुक्त भूमि को मुगल काल में दोस्तों किस नाम से जाना जाता था, क्या कहते थे उस भूमि को, ठीक है। ऐसी भूमि जो धार्मिक कार्यों के लिए राजस्व मुक्त हुआ करती थी उस भूमि को क्या कहते थे, क्या कोई बच्चा बता सकता है, ठीक है। इस तरह के सवाल दोस्तों, ये मुगलकालीन शासन व्यवस्था का सवाल है। अंग्रेजों द्वारा मुगलों के सिक्के कब बंद कर दिए गए? मुगल सल्तनत दोस्तों बाबर के समय से चला आ रहा था और बहादुर शाह Zafar तक चलता है, लेकिन दोस्तों किसके शासनकाल में बंद किया गया? तो बच्चों के दिमाग में आएगा कि शायद आखिरी राजा बहादुर शाह Zafar था तो इसी के शासनकाल में बंद हुआ होगा, लेकिन ऐसा नहीं था, ठीक है। अगर आप जवाब देते हैं बहादुर शाह Zafar तो आपका जवाब हो जाएगा गलत। देखिए, जब हम सीक्वेंस से चीजों को पढ़ते हैं ना तो बड़ा टॉपिक पर दोस्तों इंटरेस्ट भी आता है और सब कुछ हमें समझ में आता है, क्योंकि इतिहास जैसे जैसे घटित हुआ है हम क्लास को भी वैसे वैसे सेट कर चुके हैं, ठीक है। बहादुर शाह द्वितीय का मकबरा कहाँ स्थित है, ठीक है। देखिए बहादुर शाह द्वितीय कौन थे, क्या थे, सबको पता है, लेकिन उनका मकबरा कहां पर बना हुआ है ये कम बच्चों को पता है। मुगल काल में मंत्री परिषद को दोस्तों क्या कहा जाता था, जो कैबिनेट होता था उस कैबिनेट को क्या कहते थे। बिना साम्राज्य का सम्राट किसे कहा जाता था? बिना साम्राज्य का, उसके पास कोई साम्राज्य नहीं था लेकिन वो सम्राट था, वो बादशाह था, किसे कहा जाता था? अकबर II ने किसे राजा की उपाधि दिया था? तो बच्चा बच्चा जानता है, मुझे पता है आपके मन से आवाज आ रही है कि भैया Raja Ram Mohan Ray उत्तर होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं आज के इस तरह से सवाल होंगे। तो पच्चीस सौ सवाल दोस्तों हमारे कवर हो गए और काफी खुशी मुझे मिल रही है। मुझे नहीं पता कि आप कितना खुश हैं, लेकिन हमें तो बहुत खुशी मिल रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ध्यान दीजिएगा, Study91 के प्लेटफॉर्म से फाउंडेशन बैच स्टार्ट किया गया। बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था कि सर फाउंडेशन बैच स्टार्ट हुआ था, हमें ज्वाइन क्यों नहीं मिल रहा है, ठीक है। देखिए एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर दोस्तों इस फाउंडेशन बैच को पहले मैंने स्टार्ट किया। यहाँ पे जो भी चीज़ें थी उनको कुछ बच्चों को सीमित दायरे में दोस्तों बच्चों को दिया गया, और अगर आप इस बैच में एडमिशन नहीं पाए हैं तो दोस्तों कॉल करके संपर्क करिए, दोबारा से बैच रिलॉन्च होने वाला है, वहाँ पर आपको एडमिशन मिल जाएगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं और ज्वाइन करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं कि क्या-क्या सवाल हमारे समक्ष आ रहा है, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा कि कुछ भी आपको रटना ना पड़े, ठीक है, सब कुछ एक कहानी के माध्यम से आपको बताना चाहूंगा, ठीक है। तो आज हम लोग दोस्तों कवर कर रहे हैं चौरासीवां लेक्चर। आज का क्वेश्चन नंबर है चौबीस सौ इक्यानवे से लेकर पच्चीस सौ बीस। शाह आलम द्वितीय से कहानी शुरू करेंगे, फिर अकबर द्वितीय की तरफ जाएंगे और अंतिम में हम आएंगे बहादुर शाह Zafar, जिसे बहादुर शाह द्वितीय भी कहा जाता था, वहां पर आएंगे, ठीक है। Uttarvarti Mughal Kal के बारे में जब हम पढ़ना शुरू किए थे तो जो पहला राजा था मुअज्जम, जो गद्दी पर बैठता बहादुर शाह प्रथम के नाम से, वो पहला था उत्तरवर्ती मुगल शासकों का पहला राजा। और अंतिम राजा कौन है? बहादुर शाह द्वितीय, ठीक है। तो बड़ा आसान है कि प्रथम और द्वितीय, प्रथम से कहानी शुरू होती है, द्वितीय पर समाप्त हो जाती है, ठीक है। आइए देखते हैं। सवाल दे रहा है दोस्तों कि शाह आलम द्वितीय वर्ष सत्रह सौ पैंसठ से बहत्तर तक किसके संरक्षण में रहा। अगर आपको इसका उत्तर नहीं भी पता तो भी अगर आपको कहानी पता हो तो आप इसका जवाब दे सकते हैं। आपको याद होगा दोस्तों शाह आलम द्वितीय ने एक लड़ाई लड़ा था जिसका नाम था baksar ka yuddh. याद आया आपको? एक लड़ाई लड़ा था जिसका नाम था baksar ka yuddh. और ये baksar ka yuddh कब लड़ा गया था दोस्तों? सत्रह सौ चौंसठ में लड़ा गया था। एक्चुअली में ये लड़ाई शाह आलम द्वितीय की थी ही नहीं, ये लड़ाई किसकी थी दोस्तों? तो एक तरफ दोस्तों अंग्रेज सेनापति हेक्टर मुनरो खड़ा था। कौन खड़ा था? हेक्टर मुनरो खड़ा था, जबकि प्लासी के युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव खड़ा था, ठीक है। तो एक तरफ ये खड़ा था और दूसरी तरफ दोस्तों मुख्य रूप से खड़ा था mir kasim, जो कि दोस्तों जिसको गद्दी से अंग्रेजों ने हटा दिया था। ये बंगाल के नवाब के पद पर बैठा था, इसको अंग्रेजों ने नवाब बनाया भी था, लेकिन जब इसको गद्दी से हटा दिया गया तो इसने क्या किया, अपनी एक सेना बनाया और आसपास के जो बादशाह थे उनसे सहयोग मांगा, ठीक है। तो mir kasim ने जाकर सहयोग मांगा किससे? मुगल बादशाह, ठीक है, मुगल बादशाह से सहयोग माना। और उस समय मुगल बादशाह दोस्तों कौन था? तो शाह आलम द्वितीय था, ठीक है। शाह आलम द्वितीय को लगा कि अगर हम एक संयुक्त तो सेना बना लें तो हम अंग्रेजों को परास्त कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे में mir kasim का भी फायदा हो जाएगा और शाह आलम द्वितीय का भी, ठीक है। और इन्हीं की संयुक्त सेना में एक और व्यक्ति आकर शामिल हो गया, वो था Avadh ka navab. जी हाँ दोस्तों, Avadh ka navab भी आकर शामिल हो गया, उसका नाम था शुजाउद्दौला। क्या नाम था? शुजाउद्दौला। जब इन तीन लोगों की सेनाएं बनकर तैयार हो गई तो लोगों, इन लोगों को लगा कि हम तो हेक्टर मुनरो की चुटकी में हरा देंगे, लेकिन परिणाम कुछ और निकला। हेक्टर मुनरो जीत जाता है, ध्यान दीजिएगा, हेक्टर मुनरो क्या होता है दोस्तों, जीत जाता है और इन संयुक्त सेनाओं की क्या हो जाती है दोस्तों, हार हो जाती है। ये संयुक्त सेना हार हो जाती है, ठीक है। जब हार जाती है तो जो इसमें से सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा दायरा किसका दोस्तों, इस शाह आलम द्वितीय का है। तो शाह आलम द्वितीय को अंग्रेजों ने पकड़ लिया और पकड़ने के बाद उससे इलाहाबाद की संधि कराई, जबरदस्ती इलाहाबाद की संधि। जी हाँ दोस्तों, और इलाहाबाद की संधि के तहत दोस्तों ये फिर अंग्रेजों के संरक्षण में रहना शुरू कर दिया, ठीक है, अंग्रेजों के संरक्षण में आ गया, ठीक है। क्या आ गया दोस्तों? अंग्रेजों के संरक्षण में यह आ गया, इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अंग्रेजों के संरक्षण में आ गया। तो 1764 में तो लड़ाई हुआ था, 1765 में इलाहाबाद में दो संधियां हुई, ठीक है। अगस्त महीने में संधि होती है, दो संधियां हुई, एक 12 अगस्त को, एक 16 अगस्त को, ठीक है। एक बार टाइम देख लीजिएगा, यही है शायद, ठीक है। तो 1765 में संधि हुई, इलाहाबाद की प्रथम संधि, इलाहाबाद की द्वितीय संधि। प्रथम संधि के तहत मुगल बादशाह जो था शाह आलम द्वितीय, इससे अंग्रेजों ने क्या कर लिया, बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी ले ली, ठीक है, कि वहां पर हम इजी वे में दोस्तों व्यापार कर सकते हैं, कोई हमें रोक टोक नहीं होगा, और जब बादशाह का फरमान मिल जाएगा, आदेश मिल जाएगा, तो वैसे भी कोई रोकने वाला नहीं है। तो ये पूरा दोस्तों एक कहानी आता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। लिख रहा वर्ष 1772 ईस्वी में शाह आलम द्वितीय किसके सहयोग से मुगल सिंहासन पर बैठा। दोस्तों आपने देखा कि 1765 में इलाहाबाद की संधि हुई और पैंसठ से लेकर बहत्तर तक दोस्तों ये अंग्रेजों के संरक्षण में रहा। अब अंग्रेजों ने दोस्तों बहत्तर आते आते में रेगुलेटिंग एक्ट बनाना शुरू कर दिया कि भारत को कैसे रेगुलेट किया जा सकता है, भारत पर कैसे शासन किया जा सकता है, जो East India Company है वो भारत पर कैसे अपना शासन कर सकती है, इसके लिए रेगुलेटिंग एक्ट बनाया गया। फिर सुप्रीम कोर्ट की स्थापना होगी। ये सारे काम अभी अंग्रेजों के द्वारा शुरू ही किए जा रहे थे, तब तक दोस्तों एक मराठे की एंट्री हो जाती है, नाम है मराठा सरदार महादेव जी सिंधिया। <clears throat> तो याद रखेगा, मराठा, मराठा सरदार, सरदार महादेव, महादेव जी सिंधिया। जी हाँ दोस्तों, महादेव जी सिंधिया जो थे दोस्तों, इन्होंने क्या किया, इन्होंने शाह आलम द्वितीय को अंग्रेजों के चुंगल से आजाद करा दिया और आजाद कराकर पुनः इन्हें मुगल बादशाह घोषित कर दिया गया, पुनः बना दिया गया। यानी जहां से गए थे पंद्रह सौ, सॉरी, सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में फिर से वहीं पर रिटर्न आ गए, ठीक है, सात साल के बाद, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा शाह आलम द्वितीय के समय दिल्ली पर कब अंग्रेजों का अधिकार हो गया। अच्छा, क्योंकि शुरुआत में शाह आलम द्वितीय पर अंग्रेजों ने अपना अधिकार कर ही लिया था भाई, सात साल तो अंग्रेजों के संरक्षण में रहा, तो बाद में जब दोस्तों ये रिहा हो गया, ठीक है, खुद से मुगल बादशाह बन गया, तो कुछ ही समय बाद दोस्तों इसकी हत्या करने की साजिश रचने जाने लगी, ठीक है। शाह आलम द्वितीय की हत्या करने की साजिश रची गई और इसे दोस्तों कई जगह कई किताबों में मैंने पढ़ा कि 1780 के आसपास के दौरान दोस्तों या 80 के दशक में इसे क्या कर दिया गया, अंधा कर दिया गया था। हालांकि बाद में दोस्तों इस पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया लगभग 1803 में, यहां पर लिख देता हूं दोस्तों, ठीक है, 1803 ईस्वी में यहां दोस्तों दिल्ली पर पुनः किसका अधिकार हो गया, अंग्रेजों का अधिकार हो गया दिल्ली पर, क्योंकि ये मुगल बादशाह कहां रहते थे, दिल्ली रहते थे, तो दिल्ली दोस्तों किसके आधिपत्य में आ गया, ये अंग्रेजों के आधिपत्य में आ गया। अच्छा, एक सवाल और पूछ सकता है कि किस अंग्रेज सेनापति ने यह कारनामा करके दिखाया था, तो उसका नाम था लेक, ठीक है, अंग्रेज सेनापति, अंग्रेज सेनापति सेनापति, उसका नाम क्या था दोस्तों? लेक। लेक माने झील होता है ना, तो याद रखिएगा लेक ने क्या कर लिया था दोस्तों? शाह आलम द्वितीय को फिर से अपने संरक्षण में ले लिया था और उसके बाद दिल्ली पर कब्जा कर लिया। तो भैया मुगल बादशाह का क्या हो गया? मुगल बादशाह को केवल पेंशनर बना दिया गया कि भैया आप गद्दी पर बैठिए, पैसा लीजिए, बोलिए मत कुछ, हर काम अंग्रेज करेंगे। तो अब मुगल बादशाह क्या बन गए दोस्तों? पेंशनर बन गए। तो सवाल यहां एक खड़ा होता है ना कि किस मुगल बादशाह को पहली बार अंग्रेजों ने अपने संरक्षण में रखा, तो जवाब क्या होगा? शाह आलम द्वितीय। ना ये बक्सर के युद्ध में गया होता, ना इतना लंपट हुआ होता, ठीक है। तो एक तो गलती हुई। दूसरा दोस्तों संरक्षण में ले भी लिया दिल्ली। एक सवाल और बन सकता है कि दिल्ली पर अंग्रेजों का आधिपत्य दोस्तों किसके शासन, किस मुगल बादशाह के शासनकाल में हुआ, तो क्या बताएंगे? शाह आलम द्वितीय। एक सवाल और बन सकता है कि वो पहला मुगल बादशाह कौन था जो अंग्रेजों का पेंशनर बना, तो याद रखेगा तब भी जवाब होगा शाह आलम द्वितीय, ठीक है। तो इतने सवाल दोस्तों यहां से पूछे जा सकते हैं। देखिए अगर आप इन सवालों को देखेंगे ना तो आपको बिलीव होगा कि नितिन सर इन सवालों को बनाते हैं, ये क्वेश्चन कहीं से हम चोरी करके नहीं लाते हैं। मैं क्या करता हूं, इतिहास को समराइज करता हूं, समराइज करके वहां क्वेश्चन क्रिएट करता हूं और तब दोस्तों आप सभी के समक्ष लाता हूं। तब आप देखते हैं कि कितना सीक्वेंस से इतिहास चलता है। कहीं से चुराऊंगा तो कहां से काम हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इतने मेहनत का परिणाम दोस्तों कुछ ना कुछ अच्छा आप दीजिए। आपके वीडियो भी यूज भी नहीं आते हैं, आप कमेंट भी नहीं करते, आप लाइक भी नहीं करते। मुझे नहीं पता कि मैं आंख मूंद कर अंधाधुंध मेहनत करते जा रहा हूं आपके लिए और आप सहयोग क्यों नहीं कर रहे हैं, ठीक है। लगातार मैं तीन महीने से एक क्लास दे रहा हूं आपको, बहुत मेहनत के साथ, बहुत पेशेंस के साथ दोस्तों ये सभी क्वेश्चन को तैयार करता हूं और आपको पढ़ाता हूं बिना किसी स्वार्थ के, ठीक है। कोशिश है कि आप कुछ अच्छा करेंगे मेरे साथ। शाह आलम द्वितीय की हत्या के पश्चात दोस्तों बादशाह कौन बना, ठीक है। तो सीधे सीधे लिखा दोस्तों कि इसके बाद अकबर द्वितीय को दोस्तों क्या बना दिया गया, अकबर द्वितीय इसका पुत्र था और अकबर द्वितीय को क्या बना दिया गया, बादशाह बना दिया गया, ठीक है। एक सवाल तो और आपके मन में आ सकता है ना कि इसकी हत्या कब की गई। देखिए अठारह सौ तीन में तो दोस्तों, पहले ऐसे याद कर लीजिए, हाँ अठारह सौ तीन में यह अंग्रेजों के संरक्षण में आ गया, ठीक है। और हत्या कब होती दोस्तों? <clears throat> इसकी हत्या हो जाती है अठारह सौ छह ईस्वी में, ठीक है। अठारह सौ छह ईस्वी में क्या हो गई थी दोस्तों, इसकी हत्या कर दी जाती है। और तब दोस्तों राजा कौन बनता है, अकबर द्वितीय राजा बनता है। अकबर द्वितीय दोस्तों कब से कब तक राजा की गद्दी पर रहेगा, तो अठारह सौ छह में उधर हत्या हुआ, तो छह से लेकर के अठारह सौ सैंतीस ईस्वी तक दोस्तों ये अकबर द्वितीय राजा रहता है, ठीक है। अच्छा, हत्या किया किसने, यह भी सवाल आ सकता है, ठीक है। हत्या किया किसने, तो याद रखेगा गुलाम कादिर ने किया। किसने किया था दोस्तों, गुलाम कादिर नामक व्यक्ति ने क्या कर दिया, इसकी हत्या कर दिया था शाह आलम द्वितीय की अठारह सौ छह ईस्वी में। उसके बाद अकबर द्वितीय जो कि इसका पुत्र था वो राजा चुना गया। अकबर द्वितीय ने किसे राजा की उपाधि दिया था, तो याद रखिएगा दोस्तों Raja Ram Mohan Ray को दिया था, ठीक है। Raja Ram Mohan Ray को अकबर द्वितीय ने क्या दिया था दोस्तों, राजा की उपाधि दिया था। ये आप याद रखिएगा। क्यों दिया था, कोई ना कोई रीजन रहा होगा। तो दोस्तों अभी आपने पढ़ा कि शाह आलम द्वितीय पेंशनर बन गया था। क्या पढ़ा आपने कि शाह आलम द्वितीय क्या हो गया था दोस्तों, यह अंग्रेजों का पेंशनर बन गया था। अब जब ये पेंशनर बन गया तो जब इसके पुत्र का शासन आया अकबर द्वितीय, तो सिंपल सी बात है अकबर द्वितीय भी दोस्तों पेंशनर होगा। अकबर द्वितीय भी क्या होगा, पेंशनर होगा। लेकिन इसकी पेंशन टाइमली नहीं आती थी, पेंशन का कुछ इशू था, उसी इशू पर बात करने के लिए Raja Ram Mohan Ray जी को कहां भेजा गया दोस्तों? ब्रिटेन भेजा गया, ठीक है। उस समय कोई भारतीय समुद्र को पार नहीं करता था, लोगों ने बड़ा विरोध किया इस बात का कि Raja Ram Mohan Ray वह भारत से बाहर न जाएं, ठीक है, एक अंधविश्वास था लोगों में। लेकिन दोस्तों ये ब्रिटेन भेजे गए। अकबर II ने अपने खर्चे से इन्हें क्या कर दिया, ब्रिटेन भेजा कि जाइए वहां और वहां जाकर बातचीत करिए इस पेंशन के मामले पर, ठीक है। इसीलिए दोस्तों ब्रिटेन गए हुए थे। लेकिन अकबर II ने किसे अपना केस लड़ने के लिए इंग्लैंड भेजा था या ब्रिटेन भेजा था? तो याद रखेंगे दोस्तों Raja Ram Mohan Ray को ही भेजा गया था। किसे भेजा गया था? Raja Ram Mohan Ray को ही दोस्तों इंग्लैंड या ब्रिटेन भेजा गया था, इसे याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, एक चीज और याद रखिएगा, एक सवाल यहां पर यह पूछा जाता है कि अंग्रेजों के सहयोग से या अंग्रेजों के संरक्षण में मुगल बादशाह जो पहली बार बना कौन बना, यह आता है। जैसे अंग्रेजों के संरक्षण में बनने वाला पहला बादशाह कौन है ये पूछता है, तो याद रखिएगा तब शाह आलम II मत बताइएगा। क्यों? शाह आलम II ने तो युद्ध को हारने के बाद बना था, ऐसा नहीं कि उसे अंग्रेजों ने राजा बनाया था, नहीं, उसे अंग्रेजों ने राजा नहीं बनाया था। तो अंग्रेजों के संरक्षण में रह करके पहला बादशाह कौन बना, ठीक है, सवाल आता है परीक्षा में, ठीक है, अंग्रेजों के संरक्षण में, ठीक है, पहला मुगल बादशाह, पहला मुगल बादशाह ये कौन था दोस्तों? तो पहला मुगल बादशाह कौन था? याद रखेंगे ये अकबर II ही था, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अच्छा, यहां पर दोस्तों ये Raja Ram Mohan Ray जी तो चले गए लंदन, लेकिन लंदन में ही दोस्तों 1835 ईस्वी में, ठीक है, ब्रिस्बेन में, ब्रिस्बेन एक जगह का नाम है ब्रिस्बेन, ठीक है, लंदन में ही है, वहीं पर दोस्तों इनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये भी आप याद रखेंगे, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट सवाल है। चलिए और आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं कि और कैसे कैसे सवाल पूछता है। इस टॉपिक से सवाल ऐसे आता है कि Raja Ram Mohan Ray की मृत्यु कब और कहां हुई? तो दोस्तों कब तो अभी मैंने आपको बताया कि 1835 ईस्वी में हुआ, और कहां भी आपको बताया कि ब्रिस्बेन, याद रखिएगा जगह का नाम क्या है दोस्तों, ब्रिस्बेन, और ये जगह कहां है दोस्तों, ये जगह लंदन में है, लंदन यानी इंग्लैंड में है, तो याद रखिएगा ब्रिस्बेन है, आप एक सॉरी सुधार कर लीजिएगा, ब्रिस्बेन नाम नहीं है, ठीक है, ब्रिस्टल नाम है। क्या नाम है? ब्रिस्बेन क्यों याद आ रहा है मुझे, ठीक है, क्या नाम दोस्तों, ब्रिस्टल नाम है भाई, ब्रिस्बेन नहीं है, ब्रिस्टल नाम है, ठीक है। पीछे भी सुधार कर लीजिए, ठीक है, नहीं सुधार करेंगे तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। क्या नाम है दोस्तों, याद रखिएगा ब्रिस्टल नाम है, ब्रिस्टल, ब्रिस्टल नाम है, ब्रिस्बेन नाम नहीं है, ब्रिस्टल नाम है। ब्रिस्बेन किसी वजह से याद आ गया होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा Raja Ram Mohan Ray जी की 1835 ईस्वी में दोस्तों मृत्यु हो जाती है। लिख रहा अंग्रेजों द्वारा मुगलों के सिक्के कब बंद कर दिए गए? जी हां दोस्तों, मुगलों के सिक्के, तो अंग्रेजों के संरक्षण में पहला बादशाह कौन बना? अंग्रेजों के संरक्षण में पहला बादशाह बना दोस्तों अकबर II, अकबर II. और अब अकबर II की कुछ चलती तो थी नहीं, अकबर II सिर्फ पेंशनर रह गए थे, इनका कोई हस्तक्षेप नहीं था, पूरा कंट्रोल दोस्तों अंग्रेजों का था। तो जब ये पेंशनर बन के रह गए तो अंग्रेजों ने कहा भाई ये मुगलों के सिक्के चल क्यों रहे, उनको बंद क्यों ना करा दिए जाए। तो अट्ठारह पैंतीस ईस्वी में ही, जिस समय दोस्तों मृत्यु होती Raja Ram Mohan Ray की, 1835 ईस्वी में ही अंग्रेजों के द्वारा दोस्तों अकबर द्वितीय के शासनकाल में इन मुगलों के द्वारा जो सिक्के चलाए जा रहे थे उन सिक्कों को बंद कर दिया गया। अब अंग्रेजों की जो मुद्राएं थी दोस्तों वो चलनी शुरू हो गई, यहाँ पर मुगलों के सिक्के बंद कर दिए गए। ठीक है, आगे बढ़िए। लेकिन अकबर द्वितीय से बराबरी के स्तर पर मुलाकात करने वाला पहला अंग्रेज गवर्नर जनरल कौन था? तो दोस्तों बराबरी के स्तर पर मुलाकात करने वाला पहला अंग्रेज गवर्नर जनरल था एम हर्स्ट। क्या नाम था दोस्तों? एम हर्स्ट का नाम सुना होगा। उसने दोस्तों अकबर द्वितीय के समय में दोस्तों बराबरी के साथ मुलाकात किया। और ये अकबर द्वितीय का समय क्या था दोस्तों? तो आपने पीछे पढ़ा है कि 1806 से लेकर के अठारह ईस्वी तक दोस्तों एक गद्दी पर बैठे रहते हैं अकबर द्वितीय। ठीक है, चलिए और क्या क्या सवाल पूछ सकता है। सवाल आता है कि अकबर द्वितीय के बाद गद्दी पर कौन बैठा? तो अकबर द्वितीय के बाद दोस्तों गद्दी पर बैठता है बहादुर शाह द्वितीय। क्या नाम है दोस्तों? बहादुर शाह द्वितीय। Zafar मत कहिएगा, Zafar इसका क्या था? उपनाम था। उपनाम मतलब एक टाइटल, जैसे आप पढ़ते हैं ना रामधारी सिंह दिनकर, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ठीक है, उसी तरह से दोस्तों यहां बहादुर शाह Zafar जो आप पढ़ते हैं, ये Zafar क्या दोस्तों? Zafar इसका अलग से एक टाइटल यहां पर है, ठीक है, और ये कविताएं करता था, शायरी करता था, इसलिए इसे इस Zafar के नाम से दोस्तों टाइटल रखता था अपना, ठीक है, जिसमें शायरी और कविताएं करता था, इसीलिए इसे बहादुर शाह Zafar के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अच्छा एक चीज और, अब बहादुर शाह Zafar गद्दी पर कब बैठा? तो 1806 से 37 तक दो थे, और 37 से लेकर अठारह ईस्वी से लेकर के अठारह ईस्वी तक, आपको याद है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, उस क्रांति में भी दोस्तों यहां पर बहादुर शाह Zafar ने हिस्सा लिया था, याद रखेंगे। हालांकि बहुत बूढ़े व्यक्ति थे, लेकिन अलग बात है। बहादुर शाह द्वितीय किस नाम से शायरी एवं कविताएं लिखता था? तो याद रखेगा दोस्तों Zafar के नाम से यह शायरी और कविताएं लिखता था, याद रखेंगे। बहादुर शाह द्वितीय का मकबरा कहां है? देखिए जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है तो इस क्रांति में दोस्तों यह मुगल बादशाह भी आ जाता है, बहादुर शाह Zafar भी आ जाता है, ठीक है। हालांकि इनके पास कुछ रहता नहीं है, ठीक है, बहादुर Zafar लिख दे रहा हूं, ठीक है, इनके पास कुछ रहता नहीं, लेकिन फिर भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में आ जाते हैं, शामिल हो जाते हैं। और अंग्रेजों को ये बात बड़ी नागवार गुजरती है। अंग्रेज सोचते हैं कि यार कि हमने मुगलों को बादशाह बनाया, ये हमारे ही पेंशनर हैं और मौका पड़ने पर हमारे ही पीठ पर दोस्तों ये छुरा घोंप रहे हैं। तो यहां पर अंग्रेजों ने क्या किया कि इनके खिलाफ आ गए और अंग्रेजों ने क्या कर दिया, इन्हें गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार करके इन्हें Rangun भेज दिया। कहां भेज दिया? मेरे पिया गए Rangun, ठीक है, Rangun ये पड़ता है म्यांमार में। और उसी Rangun में दोस्तों अठारह सौ बासठ में इनकी क्या हो गई, अठारह सौ बासठ ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। इनके जो पुत्र थे उन इनके पुत्रों को भी दोस्तों इनके आंखों के सामने हत्या कर दिया गया। अंग्रेजों ने क्या कर दिया, इनके पुत्रों की अभी हत्या कर दिया, तो कुछ बचा नहीं। बिना साम्राज्य का सम्राट किसे कहा जाता था? क्योंकि दोस्तों पेंशनर वाली जिंदगी चल रही थी, ठीक है, तो किसे कहा जाता था? तो याद रखेगा बहादुर शाह Zafar को, बहादुर शाह द्वितीय Zafar, ठीक है। तो याद रखेगा इसे क्या कहा जाता है दोस्तों, इसे बिना साम्राज्य का सम्राट कहा जाता था, क्योंकि कोई राज दरबार तो इसका था नहीं। यहां तक कि लाल किला से भी दोस्तों इसको निष्कासित कर दिया गया था।
लाल किला भी इनका अपना नहीं रह गया था, उस पर भी अंग्रेजों ने अपना कब्जा कर लिया था, इनको भारत से निष्कासित करके छोड़ा। जो हाल हुमायूं का हुआ था वही हाल दोस्तों यहां पर बहादुर शाह द्वितीय का होता है, ठीक है। लेकिन किस अंग्रेज अधिकारी के सामने अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह Zafar को आत्मसमर्पण करना पड़ा? जब वो लाल किला से हटाया गया उस समय दोस्तों कौन थे? तो उस समय थे मेजर होसान। कौन थे दोस्तों? मेजर, मेजर होशान, याद रखेगा मेजर होसान एक अंग्रेज अधिकारी था जिसने बहादुर शाह Zafar को क्या कर दिया, उसके लाल किले से निकाल करके उसे कहां भेज दिया, भारत से निष्कासित कर दिया, Rangun भेज दिया गया। लेकिन अब भारत से East India Company का शासन कब समाप्त हो गया? तो अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में। जी हां दोस्तों, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन। अब मैं आपको कहानी समझाना चाहूंगा। होता क्या, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। ये क्रांति बहुत बड़े पैमाने पर होती है। बस एक कमी थी कि क्रांति एक समय नहीं शुरू होती है, अलग-अलग समय पर शुरू हुई। लखनऊ में क्रांति का समय अलग था, गोरखपुर में अलग था, इलाहाबाद में अलग था, झांसी में अलग था, दिल्ली में अलग था। इस वजह से अंग्रेजों को मौका मिल गया। जैसे दिल्ली में जब क्रांति हुई तो अंग्रेजों ने अपनी सेना को दिल्ली भेज दिया। जब क्रांति का रुख दोस्तों आगे बढ़ा, आगरा की तरफ आया तो अंग्रेजों ने सेना को दिल्ली से आगरा भेज दिया, आगरा से लखनऊ भेज दिया। धीरे धीरे दोस्तों अंग्रेजों को मौका मिलता रहा और अंग्रेज अधिकारी अपनी सेनाओं के साथ एक एक लड़ाई को दबाते चले गए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की जब चर्चा होगी तब बहुत सारे सवालों को कराएंगे, अभी एक मोटी मोटा आप जवाब समझिए, ठीक है। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बड़ा तूतू मैं हुआ और दुनिया विदेशी स्तर पर देखा जाए, ठीक है, देश विदेश के स्तर पर देखा जाए तो बड़ी थू-थू भी हुई। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये इंग्लैंड का उपनिवेश था भारत, ठीक है, और ऐसी स्थिति अंग्रेजों के लिए शोभा नहीं दे रही थी। और ऐसे में जो वहां की महारानी थी विक्टोरिया, ठीक है, इंग्लैंड की, उन्होंने घोषणा किया इसी भारत से कि एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन से कंपनी का शासन समाप्त हो जाता, जो East India Company थी उसका शासन समाप्त हो गया और ब्रिटेन के महारानी या फिर वहां के राजा, वहां के सम्राट का शासन दोस्तों भारत में शुरू हो जाता है। वह तिथि क्या है? तो एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन, ठीक है। अच्छा, उस समय दोस्तों गवर्नर जनरल कौन था? एक सवाल और आता है, उस समय गवर्नर जनरल दोस्तों कौन था? तो याद रखेगा लॉर्ड कैनिंग का नाम याद रखेगा। लॉर्ड कैनिंग दोस्तों उस समय गवर्नर जनरल था, याद रखेगा, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और जब ये कंपनी शासन समाप्त किया गया तो इसको गवर्नर जनरल के पद से हटा करके इसको अपग्रेड करके वायसराय बना दिया गया, ठीक है। तो वायसराय का पद दोस्तों कब आता है? जब कंपनी शासन समाप्त हो जाता है, इंग्लैंड के महारानी या सम्राट का शासन शुरू होता है, तब दोस्तों वायसराय का पद आता है। तो एक सवाल यहां बनता है कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। और भारत का पहला वायसराय कौन था? तब भी लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। सवाल आ रहा है समझ में? ऐसे ऐसे टेक्निकल सवाल दोस्तों परीक्षा में पूछे जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, Study91 के प्लेटफॉर्म से बहुत सारी किताबें भी लॉन्च की गई हैं, तो सैंपल के तौर पे इतनी किताबें दिखा रहा हूं, एक मौका दीजिए, हमारे साथ जुड़िए। देखिए बार बार मैं आपसे कहता हूं, अगर आपको इतना बिलीव हो गया कि Study91 पर जो कुछ दिया जाता है ये क्वालिटी कंटेंट वाली चीजें ही दी जाती हैं। आपने देखा होगा हम चैनल पर कभी पंद्रह बीस क्लास नहीं लगाते। आप कल्पना करो, क्या ये मेरे लिए आसान नहीं है?
क्या है मेरे लिए आसान नहीं है, लेकिन दोस्तों मैं सिर्फ इसलिए नहीं लगाता कि अगर क्वालिटी कंटेंट नहीं मिलती तो पता नहीं क्यों मेरा दिल औरों की तरह नहीं रहता कि यार मुझे बहुत पैसा कमाना है, मुझे बहुत वीडियो व्यू चाहिए, नहीं, मुझे सेटिस्फैक्शन चाहिए। मैं, मैं विश्वास करिए जितनी भी किताबें हैं दोस्तों, एक एक किताब को जब तक मैं अपनी नज़र से देख नहीं लेता, विश्वास कीजिए मेरे सामने एक फाइल पड़ी, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ठीक है, एक सेकंड समय दीजिए। ये देखिए, ये किताब कंप्लीट है, पूरी किताब महीनों से बनकर रखी हुई है और ये पूरी किताब कंप्लीट है। लेकिन क्या है ना कि जब तक मैं एक एक लाइन पढ़ नहीं लेता, सेटिस्फाई नहीं हो जाता, एक एक एरर दूर नहीं कर लेता, तब तक दोस्तों ये किताब छप नहीं सकती, आगे आ ही नहीं सकती। क्यों? क्योंकि एरर दोस्तों अलग अलग लेवल पर होते हैं। हम लोग क्या करते हैं, कॉपी पे पहले लिख के देते हैं, अपने कंटेंट को कॉपी पे लिख के देते हैं। लिखने के बाद दोस्तों उसे टाइपराइटर क्या करते हैं, टाइप करते हैं। टाइप करने में बहुत सारे मिस्टेक होते हैं, उनको जब तक पाँच सात बार पढ़ा नहीं जाता है और जब तक सेटिस्फाई नहीं हो जाते कि नहीं एक एक लाइन सब कुछ सही है, कहीं कोई एरर नहीं है, कोशिश रहती है, फिर भी थोड़ा बहुत तो आ ही जाता है एक आध परसेंट, ठीक है, लेकिन कोशिश ये रहती है कि कुछ ना आए, ठीक है, तब दोस्तों जाती किताब बनने के लिए। यही रीजन है कि Study91 पिछले डेढ़ साल से किताबों पर काम कर रहा है और ज़्यादा आर्टिकल हम नहीं बना पाए। लोग तो महीनों में बीस बीस आर्टिकल निकाल देते हैं, हम तो आज तक हमारा बीस आर्टिकल नहीं हो पाए। क्यों भाई? एक किताब पर काम करने में समय लगता है, समय लगता है, क्या किया जाए, ठीक है। तो थोड़ा सा मौका दीजिए और जुड़िए Study91 के साथ। हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कैसे किताब परचेज करना वो भी आपको यहाँ से पता चल जाएगा। वेबसाइट पर आइए, एप्लीकेशन पर आइए, वहाँ से किताब ले सकते हैं। बाकी कैश ऑन डिलीवरी चाहिए तो भैया फ्लिपकार्ट है, वहाँ से परचेज कर लीजिए। किताब चार छः दिन में आपके घर पहुँच जाएगी, आप ले लेना, तब आप पेमेंट करना आराम से। अमेजन पे रखा हुआ है, वहाँ से ले सकते हैं, मीशो पर है, वहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ दोस्तों हम लोग पढ़ने चल रहे हैं, यहाँ से अपना टॉपिक चेंज होता है मुगलकालीन प्रशासन। अब प्रशासन से संबंधित कई सारे सवाल आते हैं, जरा देखते हैं। आज प्रशासन की शुरुआत करते हैं। वैसे प्रशासन हो गया, स्थापत्य कला हो गया, चित्रकला हो गया, इन सब चीजों पे दोस्तों एक क्लास में और आपको दूंगा, ठीक है। पचासी तक तो, तो ये काम चलेगा और बाकी के आगे जो चार पांच पार्ट होंगे वो जो छोटे छोटे राज्यों का उदय हुआ है, जैसे बंगाल का उदय हुआ है, हैदराबाद का उदय हुआ है, अवध का उदय हुआ है, तो उनके बारे में भी तो पढ़ना पड़ेगा, तो भी मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तभी हो जाएगा नब्बे तक। लिख रहा है कि Mughal Kal में मंत्री परिषद को क्या कहा जाता था, जिसे दोस्तों आज हम कैबिनेट कहते हैं। उस कैबिनेट को Mughal Kal के दौरान दोस्तों क्या कहा जाता था, तो याद रखिएगा उसे कहा जाता था विजारत। क्या कहा जाता था दोस्तों? विजारत। क्या कहा जाता था? जो कैबिनेट होता था, जो Mughal Kal में बादशाह की अपनी मंत्री परिषद होती थी, जिसमें क्या होता था दोस्तों, जिसमें खास लोग होते थे, जो दीवाने खास और दीवाने आम चलता था, दीवाने आम में आम पब्लिक आती थी, दीवाने खास में खास लोग आते थे। उस दीवाने खास में जो बादशाह के साथ बैठते थे वो इस मंत्री परिषद के लोग होते थे, उसे विजारत कहा जाता था, याद रखिएगा। अच्छा, आपको एक सवाल और पूछूं, Mughal Kal के दौरान प्रधानमंत्री को क्या कहते थे? प्रधानमंत्री को क्या कहते थे? ठीक है, प्रधानमंत्री को क्या कहते थे? तो उसमें प्रधानमंत्री को वकील कहा जाता था। विश्वास नहीं होगा ना, अगर सवाल परीक्षा में आए तो बताओ बच्चे क्यों ना गलती करें। किसी को भरोसा होगा कि प्रधानमंत्री को Mughal Kal में वकील कहा जाता था? नहीं पता होगा, ठीक है। और वित्त मंत्री को क्या कहते थे दोस्तों? वित्त मंत्री को क्या कहते थे? तो वित्त मंत्री को दोस्तों वजीर कहते थे।
अब यहां पे आप ध्यान देंगे ना तो आपको लगेगा प्रधानमंत्री को वजीर कहते थे और वित्त मंत्री को कुछ और कहा जाता होगा, लेकिन नहीं, इस पॉइंट को आप याद रखेगा, यहां से सवाल बन सकता है। यही तो है प्रशासन, पढ़ेंगे नहीं तो कैसे समझ में आएगा। अगला सवाल लिख रहा है कि वित्त एवं राजस्व विभाग, जो वित्त और राजस्व विभाग था उसका सर्वोच्च अधिकारी को क्या कहा जाता था, वो कौन होता था? तो दोस्तों उसे दीवान कहा जाता था। क्या कहा जाता था? उस जमाने में जो वित्त और राजस्व विभाग का सर्वोच्च अधिकारी होता था उसे किस नाम से जाना जाता था? उसे दीवान कहा जाता था। ठीक है, आगे लिख रहा है सैन्य विभाग का मुखिया कौन होता था? सैन्य मतलब सेना का, ठीक है, तो सेना का मुखिया एक तरह से कहते हैं दोस्तों, सेना का सेनापति पूछा जा रहा है। ठीक है, सेनापति कौन होता था दोस्तों? तो आपने पढ़ा होगा मीर बख्शी के बारे में। मीर बख्शी के बारे में दोस्तों, ये मीर बख्शी जो होता था दोस्तों, यही सेनापति होता था, यही सैन्य प्रधान होता था। ठीक है, ये युद्ध में दोस्तों यही ऑर्डर देता था। ठीक है, तो याद रखेगा सेना का प्रमुख होता था। आगे बढ़िए, लिख रहा मुख्य आय व्यय के, मुख्य आय व्यय के निरीक्षक को क्या कहते थे? जो लोगों के आय व्यय का निरीक्षण करता था, या फिर Mughal Kal में दोस्तों जो निरीक्षण करता था उसे क्या कहते थे? उसे कहते थे दोस्तों Mustaufi. क्या कहते थे? Mustaufi. ठीक है, देखिए ये सब ऐसे सवाल है ना कि आज भी अगर परीक्षा में पूछा जाए तो 99% लोग नहीं जवाब दे पाएंगे। क्यों? क्योंकि उत्तरवर्ती मुगल शासक पढ़ के लोग निकल लेते हैं, किसी को प्रशासन पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है। तो Mustaufi कहा जाता था, ये भी याद रखेगा। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई को क्या कहा जाता था? तो याद रखेगा जो प्रशासन की सबसे छोटी इकाई होती थी उसे उस जमाने में ग्राम कहा जाता था। और गांव का जो मुखिया होता था दोस्तों उसको क्या कहा जाता था? गांव का मुखिया क्या कहलाता था? तो मुखिया को कहा जाता था पटेल। क्या कहा जाता था दोस्तों? मुखिया को क्या कहा जाता था? पटेल कहा जाता था। करा लगानहीन भूमि का निरीक्षण कौन करता था? ऐसी भूमि जो लगानहीन थी, मतलब उस पर लगान नहीं दिया जाता था, किसी तरह का लगान नहीं लगता था, ऐसी भूमि का निरीक्षण, उसकी जांच पड़ताल दोस्तों कौन करता था? तो उसको कहा जाता था सद्र। केवल यही नाम था दोस्तों, सद्र। जो उसकी जांच पड़ताल करता था उसे क्या करता था? कहा जाता था सद्र। एक सवाल और आता है, जो निजी भूमि की देखभाल करता था, निजी भूमि की देखभाल करने वाला, निजी भूमि की, की देखभाल करने वाले को दोस्तों क्या कहा जाता? जो निजी भूमि की देखभाल करते थे उसे कहा जाता था दीवान ए खालिस। क्या कहा जाता था? दीवान ए खालिस। साफ साफ लिखना पड़ेगा। ठीक है, जो निजी भूमि की देखभाल करता था उसे दीवान खालिस कहते थे। और खाली दीवान दोस्तों किसे कहते थे? तो अभी हमने पीछे पढ़ा दोस्तों, खाली दीवान उसे कहते थे जो वित्त और राजस्व विभाग का क्या होता था, सर्वोच्च अधिकारी होता था, उसे खाली दीवान कहते थे। और जबकि दीवान ए, दीवान ए क्या लिखा दोस्तों, खाली किसे कहते थे? जो निजी भूमि का निरीक्षण करता था। लगानहीन भूमि का निरीक्षण करने वाले को सद्र कहा जाता था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला लिख रहा है कि 10 से 500 तक का मनसब जो प्राप्त करता था, देखिए मनसब एक तरह से कह सकते हैं औकात, सीधे सीधे बोले ना, अगर अपने देसी भाषा में, अगर अपने देसी भाषा में समझा जाए इसका मतलब क्या होता है, तो औकात याद रखेगा, किसकी कितनी औकात थी। औकात मतलब किसका पद कितना ऊंचा था, औकात का मतलब यही है, ठीक है। तो याद रखेगा औकात का तात्पर्य क्या है, पद, पद की ऊंचाई, पद की ऊंचाई को ही दोस्तों औकात समझिएगा और, और किसी सेंस में मत लीजिएगा। तो जो 10 से लेकर 50 तक के मनसब प्राप्त करने वाले होते थे उनको क्या कहा जाता था दोस्तों, उनको सिंपली Mansabdar कहा जाता था कि भैया ये लोग क्या हैं, ये लोग Mansabdar हैं, ठीक है। लेकिन जब किसी का मनसब 500 से बढ़कर 2500 तक चला जाता था, ठीक है, कोई 500 मनसब पे, कोई 600 मनसब पे, कोई 1000 मनसब पे, कोई 1500 मनसब पे, कोई 2500 मनसब पे, तो इनकी एक कैटेगरी होती थी, इनको कहा जाता था अमीर, ठीक है। आपने सुना होगा कि आ, आ, मुगल सल्तनत में बहुत सारे अमीर हुआ करते थे। तो अमीर किसे कहा जाता था, जो ढाई हजार मनसब तक रहते थे उन्हें। और ढाई हजार से अधिक का मनसब जिनको मिला होता था, पांच पांच छह छह हजार तक का मनसब मिला होता था, मानसिंह वगैरह को मिला था, तो याद रखिएगा उन्हें क्या कहा जाता दोस्तों, उन्हें Amir-a-aajam कहा जाता था। क्या कहा जाता था, अमीर ए, Amir-a-aajam कहा जाता था। क्या कहा जाता था दोस्तों, Amir-a-aajam. या दोस्तों इन्हीं को एक और नाम से पुकारते थे, इन्हें शॉर्टकट में उमरा कहा जाता था, Amir-a-aajam या उमरा कहा जाता था। जो ढाई हजार मनसब से अधिक वाले जितने लोग थे उनकी एक कैटेगरी थी, उन्हें क्या कहते थे, उमरा, या फिर क्या कहते थे, Amir-a-aajam के नाम से जाना जाता था, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा अस्थाई बाजार या अनाज मंडी जो हुआ करता था दोस्तों, उस अस्थाई बाजार या अनाज मंडी को क्या कहते थे, तो गंज कहते थे। आज भी आपने कई सारे ऐसे जगहों का नाम सुना होगा जिसे गंज कहते हैं, जैसे लालगंज सुना होगा, ठीक है। तो अब मुझे समझ में आया कि गंज क्या होता था। गंज एक ऐसा स्थान होता था जहां मंडी होती थी, बड़ी मंडी होती थी, जैसे शाहगंज, जैसे लालगंज, ठीक है। आप देखिए अगर आपके आसपास में कोई सिटी, कोई शहर का नाम गंज होगा ना, तो वहां की मंडी बड़ी पॉपुलर होगी। ये मुगल सल्तनत के समय से दोस्तों ये चला आ रहा है, तो याद रखिएगा एक गंज का संबंध वहां से, ठीक है। अच्छा एक चीज और यहां मैं कहना चाहूंगा, जमीन या भूमि का जो मापक होता था, भूमि मापक यंत्र को दोस्तों क्या कहते थे, तो भूमि मापक यंत्र को कहा जाता था जरीब। क्या कहते थे दोस्तों, याद आ गया दिमाग में, तो याद रखिएगा उसे क्या कहते थे, जरीब कहा जाता था, जरीब। Mughal Kal में शाही कारखानों का, जो शाही कारखाने होते थे उस कारखाने का अधीक्षक, अधीक्षक का तात्पर्य अध्यक्ष से कर सकते हैं आप, ठीक है। कौन होता था, तो याद रखेगा इसे कहा जाता था दीवान ए बयूतात। क्या कहते थे दोस्तों, दीवान ए बयूतात कहते थे, जो शाही कारखानों का क्या होता था दोस्तों, अध्यक्ष होता था या अधीक्षक होता था या उसकी देखरेख करता था, ठीक है। लिख रहा है कि Mughal Kal में सूचना एवं गुप्तचर विभाग का जो प्रधान होता था, जो सूचना एकत्र करता था या गुप्तचर विभाग का जो प्रधान होता था, उसे क्या कहते थे, तो याद रखेगा उसे कहते थे दरोगा, दरोगा ए डाक चौकी। क्या कहते थे दोस्तों? दरोगा ए डाक चौकी। तो ये पुलिस चौकी वगैरह जो पढ़ते हैं ना, ये क्या होता था दोस्तों, उस जमाने में सूचना और गुप्तचर विभाग का जो प्रधान होता था वहां पर दोस्तों उस डिपार्टमेंट का नाम हुआ करता था, ठीक है। लेकिन अब Mughal Kal में सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी को क्या कहा जाता था? क्योंकि जितना ज्यादा उपजाऊ मिट्टी होगी उतना ज्यादा फसल पैदावार होगा और उतना ज्यादा जो है वो भी मिलेगा, लगान भी मिलेगा। तो उस उपजाऊ मिट्टी वाले जमीन को क्या कहा जाता था दोस्तों? उसको polaj mitti कहा जाता था, ठीक है। क्या कहा जाता था भैया? पोलज। क्या कहते थे? याद रखेगा, polaj mitti. जो सबसे ज्यादा उपजाऊ होता था उसे क्या कहते थे? polaj mitti कहा जाता था। धार्मिक कार्यों के लिए जो राजस्व मुक्त भूमि होती थी, यही स्क्रीन पे आया था सवाल, तो उस राजस्व मुक्त भूमि को क्या कहते थे? उस राजस्व मुक्त भूमि को कहते हैं Muaafi. क्या कहते हैं दोस्तों? Muaafi. क्या कहते थे? जो राजस्व मुक्त भूमि होती थी उसे क्या कहते थे? Muaafi कहते थे। Mughal Kal में एक फसल के बाद तीन चार वर्षों तक भूमि को खाली छोड़ दिया जाता था। इस खाली छोड़ने वाली भूमि को क्या कहा जाता है? हम लोग आज भी कहते हैं परती छोड़ना। क्या कहते हैं कि भूमि को परती छोड़ दी गई है ताकि मिट्टी में उपजाऊपन आ जाए, तो उसे क्या कहा जाता था दोस्तों? उसे कहते थे Chachar Bhumi. क्या कहते थे? Chachar Bhumi, ठीक है। अच्छा, कैसा लग रहा है इस मुगलकालीन प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में पढ़कर आपको कैसा लग रहा है? थोड़ा सा डिफरेंट मिलेगा आपको चीजें, ठीक है। एक वीडियो मैं और दूंगा इस पर दोस्तों, जिसमें प्रशासन के बारे में, स्थापत्य कला के बारे में, चित्रकला के बारे में वो सब समराइज करूंगा Uttarvarti Mughal Shasak तक, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन अट्ठावन तक दोस्तों मैं पूरा का पूरा कवर करूंगा और जो भी चीजें रहेंगी एक बार उनका भी वीडियो देखेंगे तो हमारा ये सेशन क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। फिलहाल आज का सेशन यही समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा और समझ में आया होगा। देखिए, Study91 के प्लेटफॉर्म पर बहुत सारे विषय पूरी तरह से पढ़ा दिए गए हैं, ये उन्हीं के हैंड रिटन नोट्स हैं जिन्हें आप हमारे वेबसाइट या एप्लीकेशन से परचेज कर सकते हैं। बाकी Study91 के कोर्सेज तो है ही हैं दोस्तों, तो उन कोर्सेज को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और उसके माध्यम से अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। हाथ जोड़कर एक छोटा सा निवेदन है, अगर आपको लग रहा है कि नितिन सर वाकई मेहनत कर रहे हैं और क्वालिटी कंटेंट वाली चीज़ें दे रहे हैं तो आप अपना फ़र्ज जरूर निभाइएगा। आपका फ़र्ज क्या है आप अच्छी तरह से जानते हैं, सिर्फ वीडियो को लाइक करना है, दो चार बच्चों को शेयर करना है, बता देना है, बस इतना इतना मेरे लिए काफ़ी है दोस्तों। आप सभी से निवेदन है, अगर इतना कर देंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा, ठीक है। बहुत बहुत आपका धन्यवाद, ठीक है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.